वहीं कांग्रेस महासचिव और उत्तर प्रदेश की प्रभारी प्रियंका गांधी वाड्रा ने राज्य के ही विधानसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी की मुखिया मायावती की चुप्पी पर हैरानी जताई है। कांग्रेस नेता ने कहा है कि छह सात महीने पहले तक हमें लगता था कि उनकी पार्टी एक्टिव नहीं है, हमें लगा शायद वो चुनाव का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन हम भी बहुत हैरान हैं कि चुनाव शुरू हो गया है और हम बीच चुनाव में हैं। और जैसा कि आप कह रहे हैं कि मायावती अभी एक्टिव नहीं है, उन्होंने चुप्पी साध रखी है और ये मेरी समझ से बाहर है। उन्होंने कहा कि ये भी संभव है कि भाजपा सरकार पर मायावती का दबाव बना रही हो। और एक इंटरव्यू के दौरान ही प्रियंका गांधी ने कहा कि उत्तर प्रदेश में ही चुनाव के बाद गठबंधन की संभावनाओं पर कहा कि BJP के लिए दरवाजा पूरी तरह से बंद है, लेकिन अन्य पार्टियों के लिए खुला है। और कांग्रेस नेता ने कहा कि समाजवादी पार्टी और BJP एक ही तरह की राजनीति कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें एएससी ही राजनीति से फायदा हो रहा है। सांप्रदायिकता और जातिवाद के ही आधार पर आगे बढ़ने वाली पार्टियों का सिर्फ एक एजेंडा है और वे एक दूसरे को फायदा पहुंचाते हैं। उत्तर प्रदेश में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के बीच ही सभी शैक्षणिक और संस्थानों की छुट्टियाँ कर दी गई हैं। आपको बता दें कि यूपी में अब 30 जनवरी तक सभी स्कूल कॉलेज बंद रहने के आदेश जारी कर दिए गए हैं और राज्य में जनवरी के ही पहले सप्ताह में ही कोरोना की संक्रमण की रफ्ती बढ़ती रफ्तार को देखते हुए ही स्कूल कॉलेज 16 जनवरी तक बंद किए गए हैं। और आपको बता दें कि जिसके बाद से ही स्थिति की समीक्षा हुई और शैक्षणिक और संस्थानों को ही बंद रखने की मियाद तेईस जनवरी तक बढ़ा दी गई थी। और अब एक बार फिर से ही कोरोना संक्रमण के हालात पर समीक्षा के बाद ही 30 जनवरी 2022 तक के लिए स्कूल कॉलेजों को बंद रखने का फैसला किया गया है। हालाँकि शैक्षणिक संस्थानों को ही ऑनलाइन क्लासेज जारी रखने का आदेश दिया गया है। प्रशासन का निर्देश राज्य के सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूल कॉलेजों पर लागू होगा। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में ही कोरोना वायरस महामारी के बढ़ते प्रकोप के बीच ही लखनऊ विश्वविद्यालय ने पहले ही 15 से तेरह इकतीस माफ कीजिए इकतीस जनवरी तक ही आयोजित होने वाली सभी सेमेस्टर परीक्षाएँ स्थगित कर दी है। स्टूडेंट्स अभी अपनी एग्जाम की ही नई डेट्स के इंतजार में हैं और यूपी बोर्ड कक्षा दसवीं और बारहवीं एग्जाम भी राज्य विधानसभा चुनाव के बाद ही शुरू होने हैं। चलिए यूपी से एक और बड़ी खबर आपको बता दें कि यूपी में ही डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का आज का कार्यक्रम 12 बजे मुजफ्फरनगर पहुंचेंगे। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का आज कार्यक्रम है। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको यूपी से पहुँचा रहे हैं, जहाँ पर 12 बजे मुजफ्फरनगर पहुँचेंगे डिप्टी सीएम केशव सामाजिक वर्ग के लोगों के साथ बैठक करेंगे।
उत्तर प्रदेश से आपको बड़ी खबर हम पहुँचा रहे हैं, जहाँ पर डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का आज कार्यक्रम है और प्रमुख सामाजिक वर्ग के लोगों के साथ बैठक करने वाले हैं। और इसके साथ ही आपको बता दें कि 12 बजे ही मुजफ्फरपुर में ही बैठक होगी और प्रमुख सामाजिक वर्ग के लोगों के साथ बैठक करने जा रहे हैं। चलिए एक और बड़ी खबर बता दें, जहाँ पर तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है। इस वक्त की बड़ी खबर हमको बता रहे हैं कि रायबरेली में भीषण सड़क हादसा हुआ है, जहाँ पर तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है। तेज रफ्तार बाइक सवार ओवरब्रिज से नीचे गिर गया है। पुल की रेलिंग से ही टकरा गया, नियंत्रण होकर गिरा है, ऐसी जानकारी सामने आ रही है। आपको बता दें कि पुल की रेलिंग से टकराया और जिसके बाद नीचे गिर गया और बाइक सवार की हालत फ़िलहाल नाजुक बताई जा रही है। अस्पताल में फ़िलहाल भर्ती भी करवा दिया गया है घायल को। और साथ ही आपको बता दें, ब्रिज के ऊपर से ही अटका लोगों ने ही मदद की है उसकी। छराहा के कस्बा में मौजूद ओवरब्रिज की घटना बताई जा रही है। लोगों ने स्थानीय लोग जो वहाँ पर थे उन्होंने उनकी मदद भी की है। रायबरेली से इस वक्त की बड़ी खबर से हम आपको रूबरू करवा रहे हैं, जहाँ पर यह हादसा हुआ है और बछरावा क्षेत्र के ही कस्बा में मौजूद ओवरब्रिज की घटना बताई जा रही है, जहाँ पर यह तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है।